हेलो एवरीवन, आज हम साधारणीकरण पर बात करेंगे। हमारे पास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया हुआ है कि साधारणीकरण का अर्थ स्पष्ट करते हुए उसके महत्व पर प्रकाश डालिए। साधारणीकरण का मतलब क्या होता है? जहाँ अपने और पराये का भेद खत्म हो जाए, वहाँ साधारणीकरण होता है। आगे चलिए हम इस पर विस्तार से बात करते हैं। तो भट्टनायक द्वारा साधारणीकरण शब्द का प्रयोग किया गया था। साधारणीकरण का अर्थ है असाधारण का साधारण या विशेष का निर्विशेष हो जाना। कवि और पाठक की चित्तवृत्तियों का एकतान या एकलय हो जाना अथवा दोनों में मैं पर के जो द्वैत का दूर हो जाना साधारणीकरण है। जैसे मंच पर चल रहे यशोदा कृष्ण के प्रसंग में यशोदा कृष्ण के प्रति वात्सल्य भाव का अनुभव करती है। यानी माता यशोदा जब कृष्ण को मतलब उनसे लाड दुलार करती है तो वहाँ पे यशोदा के मन में वात्सल्य भाव होता है, वो अनुभव करती है। और इस नाटक को देखने वाले दर्शक भी इसी वात्सल्य भाव का अनुभव करते हैं। अर्थात कृष्ण केवल यशोदा के पुत्र ना रहकर सबको अपने पुत्र प्रतीत होने लगते हैं, यही साधारणीकरण है। फिर उसके बाद साधारणीकरण से भट्टनायक का तात्पर्य भा, भाव तत्व भावत्व पर बात की है उन्होंने और इसे ही भाव साधारणीकरण का प्राण माना है। साधारणीकरण से संबंधित प्रमुख जो व्याख्याकार हैं उनकी मत क्या है उस पर हम हम विस्तार से बात करेंगे। तो भट्टनायक आचा अर्थात आचार्य भट्टनायक ने भाव तत्व जो है भावत्व को साधारणीकरण माना है। उनके अनुसार भावत्व साधारणीकरण तेन ही व्याकरण विभावद स्थायी च साधारणी क्रियन्ते। ये संस्कृत में लिखा हुआ है, जिसका मतलब होता है भावत्व ही साधारणीकरण है। इस व्यापार से विभव आदि विभव आदि का मतलब होता है जैसे विभव, अनुभव और आप पढ़ते हैं ना व्यभिचारी यानी संचारी, वो।
और स्थायी भाव का साधारणीकरण हो जाना, ठीक है। तो जो आपने ये पढ़ा है, विभिन्न विभाव पढ़ते हैं, अनुभव पढ़ते हैं और संचारी भाव पढ़ते हैं, स्थायी भाव पढ़ते हैं, तो इन सभी का जब आ, सब एक हो जाते हैं और इनमें कोई भेद नहीं रह जाता, वही साधारणीकरण होता है। साधारणीकरण से पहले दश जो दर्शक यानी दुष्यंत, शकुंतला आदि को व्यक्ति विशेष के रूप में ग्रहण करता है। यानी जैसे साधारणीकरण है उसमें क्या होता है कि पहले तो मान लो एक पात्र नायक नायिका के रूप में और एक पर्टिकुलर स्पेशल जैसे दुष्यंत या राजा राजकुमारी के रूप में देखते हैं, वैसा ना देखे एक आम जनता नॉर्मल लड़का लड़की एक प्रेमी प्रेमिका के रूप में उसे विशेष ना देखकर एकदम साधारण व्यक्ति के रूप में उसे देखने लगे, उसको ग्रहण करने लग गए, तो वही साधारणीकरण है। किंतु साधारणीकरण के पश्चात उसका विशेष तो समाप्त हो जाता है, यानी स्पेशली कि ये राजा राजकुमारी ऐसा या राजकुमारी है, ये सब जो होता है ना वो ख़त्म हो जाता है। स्पेशल जिसे विशेष का विशेष का जो उसे दर्जा मिला होता है ना, साधारणीकरण होने पर वो पूरी तरह ख़त्म हो जाता है, समाप्त हो जाता है, तथा वे सामान्य प्रतीत होने लगते हैं, बिल्कुल आम नॉर्मल जो आम आदमी की तरह वो सामान्य प्रतीत होने लगते हैं, और यही इसकी विशेषता है और यही स्पेशलिटी है। ठीक है, तो भट्ट नायक ने ऐसे कहा है, ऐसे समझाया है। इसी प्रकार दूसरे जो विचारक हैं उन पर बात करते हैं तो वो अभिनव गुप्त हैं। उनके अनुसार विभव आदि के स्थायी भाव का साधारणीकरण होता है। साथ ही उनके अनुसार सामाजिक की अनुभूति का भी साधारणीकरण होता है। अभिनव गुप्त के अनुसार साधारणीकरण के दो स्तर माने जाते हैं। पहले स्तर पर विभव आदि का व्यक्ति विशिष्ट संबंध टूट जाता है, दूसरे स्तर पर सामाजिक दर्शक का व्यक्तित्व बंधन नष्ट हो जाता है। क्या अभिनव गुप्त ने ध्यान से सुने कि साधारणीकरण को दो स्तर माने। पहले स्तर पर जो होता है विभव, मैंने विभव आदि का मतलब मैंने बता दिया कि विभव, अनुभव, व्यभिचारी भाव और स्थायी भाव, ये सभी मिलकर विभव आदि कहलाते हैं। तो इसमें व्यक्ति विशिष्ट जो होता है वो संबंध टूट जाता है। और दूसरा उन्होंने बोला है जो सामाजिक दर्शक का व्यक्तित्व बंधन जो होता है वो नष्ट हो जाता है। इसी तरह जब हम आगे बढ़ते हैं तो हमें आचार्य विश्वनाथ के विचार देखने को मिलते हैं कि विश्वनाथ के अनुसार परस्पर ने पश्यति ममेति न ममेति च तदा स्वादे विभवादे परिच्छेदो न विद्यते। अर्थात विभव आदि का अपने पराये की भावना से मुक्त हो जाना साधारणीकरण है। विभव आदि के संबंध में ये मेरे हैं अथवा ये मेरे नहीं हैं, दूसरे के हैं अथवा दूसरे के नहीं हैं, इस प्रकार का विशेषीकरण नहीं होता है। अब हम जगन्नाथ हैं, पंडित जगन्नाथ, उन पर बात करते हैं। तो पंडित जगन्नाथ का यह मत है कि ना साधारणीकरण कोई वस्तु है और ना किसी का किसी के साथ साधारणीकरण होता है। काव्य अनुभूति भ्रमजनित है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल क्या कहते हैं? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं, शुक्ल जी ने आलंबन धर्म का साधारणीकरण होना कहा है। आलंबन का अर्थ भाव का विषय बनता है, फिर समस्त सहृदयों के भाव का विषय बनता है। आलंबन का अर्थ उन्होंने क्या बोला है कि भाव का विषय बनता है, फिर समस्त सहृदय के भाव का विषय बनता है। शुक्ल ने क्या किया है कि धर्म का साधारणीकरण होना कहा है। और जब डॉक्टर नागेंद्र हैं, वो क्या कहते हैं कि इन्होंने कवि की अनुभूति का साधारणीकरण माना है। उनके मत में निम्न बिंदु हैं। साधारण जो ये हैं कि साधारणीकरण कवि की अपनी अनुभूति का होता है, अर्थात जब कोई व्यक्ति अपनी अनुभूति को इस प्रकार अभिव्यक्त कर सकता है कि वह सबके हृदय में समान अनुभूति जगा सके तो उसमें साधारणीकरण की पहचान होती है। दोबारा से बताती हूँ, जब कोई व्यक्ति अपनी अनुभूति को इस प्रकार अभिव्यक्त कर सकता है कि वह सबके हृदय में समान अनुभूति जगा सके तो उससे, उसमें साधारणीकरण की शक्ति विद्यमान है, कवि को लोक हृदय की पहचान होती है। इसलिए वह किसी विषय को इस रूप में प्रस्तुत करता है जिससे कि सबकी अनुभूति को जगा सके। आगे नगेंद्र लिखते हैं कि विषय का रूप तो अज्ञात ही रहता है, किंतु कविगण अपनी अपनी भावना के अनुरूप इसका, उसका वर्णन करते हैं। कवि की इसी भावना का साधारणीकरण होता है। पाठक भी कवि की साधारणीकृत भावना का आस्वादन करता है।
अब हम सारांश देखेंगे कि उपयुक्त सभी मतों के आधार पर साधारणीकरण में सारांशतः निम्न तीन बातों का समावेश किया जा सकता है। साधारणीकरण आलंबन धर्म का होता है, जो आलंबन होता है। आ, जब आप पढ़ते हैं तो आपको पता है कि जैसे दुष्यंत है, ठीक है, और शकुंतला, अभिज्ञान शकुंतला में आप पढ़ते हैं कि दुष्यंत है, उसके मन में शकुंतला के प्रति प्रेम जागृत हो रहा है। तो क्योंकि दुष्यंत के मन में प्रेम जागृत हो रहा है तो दुष्यंत जो है वो आश्रय है, वहीं पे शकुंतला जो है आलंबन है, ठीक है। तो जो शकुंतला है वो बहुत विशेष ना रह के क्या है, एक साधारण रूप में जब आ जाए तो साध उसी को क्या बोलते हैं, धर्म का होता है। साधारणीकरण किसका होता है, आलंबन का होता है। साधारणीकरण कवि की अनुभूति का होता है, है ना। कवि की जो अनुभूति है, जो मन में वो फील करे, उस वो साधारण, उसका साध सोशलाइजेशन यूँ कह दो, प्राइवेट ना रह के एकदम पब्लिक हो जाता है वो, है ना। सबके लिए समान हो जाता है, किसी के लिए बहुत स्पेशल नहीं रह जाता, वो सब उसको सेम नज़रिए से देखते हैं फिर, है ना। साधारणीकरण सहृदय पाठक या श्रोता के चित्त जो होता है, के चित्त का होता है। साधारणीकरण क्या होता है, सहृदय पाठक या श्रोता के चित्त का होता है, चित्त मन जो होता है ना हमारा, उसका होता है। यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगी कि जब हम हिंदी या संस्कृत काव्य शास्त्र में साधारणीकरण पर बात करते हैं तो वहीं पे पाश्चात्य काव्य शास्त्र में निर्व्यक्तिकता जो है वो भी साधारणीकरण ही है, और उसे क्या बोलते हैं, पाश्चात्य शास्त्र में निर्व्यक्तिकता के रूप में पढ़ा जाता है, ठीक है। तो इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है। जो मैंने लिखवाया है सिर्फ इतना ही इस चैप्टर में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और फिर भी उसके बाद भी अगर कुछ नहीं समझ में आता तो आप प्लीज़ कमेंट कर सकते हैं। ये टॉपिक ना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत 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 ज़्यादा, तो प्लीज़ आप इस टॉपिक को ज़रूर करना एग्ज़ाम में जाने से पहले। इसी के साथ ये वीडियो यहाँ पे ख़त्म होती है और आपसे हम विदा लेते हैं। Thank you for watching. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करो, और एग्ज़ाम अच्छे से देना पूरे कॉन्फिडेंस के साथ। Thank you.